नमस्कार, द उत्तराखंड न्यूज में आपका स्वागत है। सीमांत सहित अन्य जनपदों की आज की मुख्य खबरों में आगामी उन्नीस से तेईस सितंबर तक पाँच दिवसीय सोरघाटी पिथौरागढ़ के प्रसिद्ध मोस्टामानू मंदिर में मेले के आयोजन और तैयारियों को लेकर आज मंदिर परिसर में मेला संयोजक वीरेंद्र बोरा की उपस्थिति में एक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न विषयों पर चर्चा करने के साथ ही अन्यत्र जनपदों से कलाकारों को आमंत्रित करने, बच्चों के लिए झूले, चरखे आदि लगाए जाने सहित विभिन्न विषयों पर चर्चा की गई। बैठक में मेला कमेटी के पदाधिकारी और सदस्य मौजूद थे। सरकारी भूमि में हुए अतिक्रमण को हटाने को लेकर आज ए डी एम डॉक्टर शिव कुमार औरनवाल की अगुवाई में बेरीनाग, रायागर, पांखू क्षेत्र में प्रशासन द्वारा दो दर्जन से अधिक पक्के व कच्चे अतिक्रमणों को जे सी बी मशीन व मजदूरों के माध्यम से ढहाया गया। इस दौरान ए डी एम ए के शुक्ला ने बताया कि सरकारी भूमि पर किए गए अतिक्रमणों को चिन्हित कर हटाया जा रहा है। उन्होंने क्षेत्र के सभी आज सरकारी भूमि में किए गए अतिक्रमण हटाए जाने की बात कही। अभियान के दौरान तहसीलदार कुंदन नयाल, प्रभारी निरीक्षक कोतवाली प्रभात कुमार, रेंजर चंद्रा मेहरा, एन एच व लोनिवि के अधिकारी व पुलिस बल मौजूद था।
न्यायालय का ये आदेश था कि जो है राज्य की सड़कें और नेशनल हाईवे, पी डब्ल्यू डी की इनकी किनारे जो इंक्रोचमेंट है और लोगों को आने जाने में जो परेशानी हो रही है उसको तत्काल हटाया जाए। उसी के संबंध में सभी कार्यदायी संस्थाओं की एक बैठक बुलाई गई थी और बैठक के पश्चात ये निर्णय लिया गया था कि बीस तारीख को संडे के दिन जो अतिक्रमण है उसको हटाया जाएगा। तो चौदह स्थान जो है पी डब्ल्यू डी ने चुना था और जो है पांच स्थान जो है एन एच वालों ने चिन्हित किया था, जो कि पांखू में और यहाँ बेरीनाग में थे। तो पांखू का भी आज चल रहा है और बेरीनाग का भी चल रहा है। तो दोनों जगह दो टीमें बना करके दो जे सी बी उधर भेज करके वहाँ पर तुड़वाया गया और यहाँ बेरीनाग में भी ये काम चल रहा है और जो एन एच के द्वारा चिन्हित किए गए हैं उसको हटाया जा रहा है।
एक महिला पर्यटक हत्याकांड का पुलिस ने साक्ष्यों के साथ खुलासा कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। नैनीताल पुलिस मीडिया सेल से मिली जानकारी के अनुसार बीते एक अगस्त को पर्यटक नगरी नैनीताल के एक प्रतिष्ठित होटल के कमरे में एक महिला पर्यटक का शव बरामद हुआ। सूचना पर पहुंची पुलिस टीम द्वारा शव को कब्जे में लेकर जांच शुरू की गई तो पता चला कि महिला पर्यटक एक अन्य युवक के साथ एक दिवस पूर्व होटल में ठहरे थे और युवक मौके से फरार था। पुलिस द्वारा मृतका के परिजनों को सूचित किया गया तो दो अगस्त को मृतका की बहन फरहीन वारसी निवासी मुरादाबाद उत्तर प्रदेश द्वारा तहरीर देकर बताया गया कि मोहम्मद गुलजार निवासी मुरादाबाद और उसके साथियों ने मेरी बहन का अपहरण कर उसकी हत्या कर दी। तहरीर के आधार पर अभियोग पंजीकृत कर एस एस पी नैनीताल पंकज भट्ट के आदेशानुसार थानाध्यक्ष तल्लीताल रोहतास सिंह सागर द्वारा विवेचना प्रारंभ की गई। विवेचना के दौरान पुलिस द्वारा सी सी टी वी कैमरों का अवलोकन तथा मामले से संबंधित सभी व्यक्तियों की कॉल डिटेल्स का अवलोकन किया गया। पुलिस द्वारा साक्ष्य एकत्रित कर मृतका इरम खान का विसरा परीक्षण के लिए भेजा गया, जिसमें जहर की पुष्टि हुई। विवेचना में प्रकाश में आए आरोपी मोहम्मद गुलजार निवासी करुणा रहमत नगर मुरादाबाद के विरुद्ध मृतका द्वारा I T act में पूर्व में मुरादाबाद में अभियोग पंजीकृत करवाया गया था, जिसे आरोपी वापस लेने के लिए लगातार दबाव बना रहा था। इसी दौरान साजिश के तहत आरोपी गुलजार मृतका को लेकर नैनीताल आया और एक प्रतिष्ठित होटल में ठहरकर रात्रि में उसे जहर देकर मृतका का मोबाइल व अन्य साक्ष्य गायब कर वहां से फरार हो गया। विवेचना में मृतका इरम खान का आरोपी गुलजार की दूसरी पत्नी होना पाया गया। पुलिस द्वारा सभी साक्ष्यों के आधार पर आरोपी गुलजार को बीते दिवस I P C की धारा तीन सौ दो, दो सौ एक के तहत गिरफ्तार किया गया और और न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया गया।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। हमारे पिथौरागढ़ समाचार न्यूज यूट्यूब चैनल पर नियमित खबरें सुनने के लिए हमसे जुड़ें, समाचार सुनें। धन्यवाद।